इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। टैबी टैबलेट को प्रोस्टेट ग्लैंड के कैंसर के इलाज में इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह के अनुसार अन्य समस्याओं के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। यह टेस्टोस्टेरोन जैसे पुरुष हार्मोन के प्रभाव को अवरुद्ध करके काम करता है। टैबी टैबलेट को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जाना चाहिए। बेहतर होगा यदि इसे हर दिन एक नियत समय पर लिया जाए। आपका डॉक्टर निर्णय लेगा कि आवश्यक खुराक क्या है और आपको कितनी बार इसे लेने की ज़रूरत है। यह इस बात पर निर्भर करेगा कि आपका इलाज किस स्थिति के लिए चल रहा है और यह समय समय पर बदल सकता है। आपको इसे ठीक वैसे लेना चाहिए जैसा आपके डॉक्टर ने बताया हो। इसे गलत तरीके से या अधिक मात्रा में लेने से बहुत गंभीर साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। आपको दवा के Fayde दिखने या महसूस होने में कई हफ्ते या महीने लग सकते हैं, लेकिन जब तक आपका डॉक्टर न कहे इसे लेना बंद न करें। अनीमिया यानी कि लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या में कमी इस दवा का बहुत सामान्य साइड इफ़ेक्ट है। इसके अलावा त्वचा पीली होना, भूख न लगना, सांस फूलना, पेट में दर्द, गहरे रंग का पेशाब आना और त्वचा पर रैश होना कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट हैं जिन पर तुरंत ध्यान दिया जाना चाहिए। इस दवा से इलाज के दौरान लिवर फंक्शन के साथ रेगुलर ब्लड टेस्ट आवश्यक है। यह आपकी त्वचा को सूरज की रोशनी के प्रति अधिक संवेदनशील बना देता है, इसलिए बाहर जाते समय अतिरिक्त सावधानी बरतें। इसे लेने से पहले अगर आपको डायबिटीज, लिवर या किडनी से संबंधित कोई समस्या है या आप किसी इन्फेक्शन के इलाज के लिए कोई दवा ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। कई अन्य दवाएं इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती हैं, इसलिए अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं। गर्भावस्था या स्तनपान कराने के दौरान इस दवा को लेने का सुझाव नहीं दिया जाता है। यह आपके बच्चे को नुकसान पहुंचा सकता है। प्रेगनेंसी से बचने के लिए इलाज के दौरान पुरुषों और महिलाओं दोनों द्वारा प्रभावी गर्भनिरोधक का इस्तेमाल करना ज़रूरी है। इलाज के दौरान आपको ब्लड ग्लूकोज लेवल की नियमित निगरानी के लिए कहा जा सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।